Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. तो भैया एक बार फिर से वक्त आ चला है एक क्लासी कंपटीशन की, जिसमें एक तरफ होंगे किंग कोहली, वहीं दूसरी तरफ होंगे क्लासी केन। एक तरफ होंगे फैबुलस फैफ, वहीं दूसरी तरफ से हमें देखने को मिलेगा मकरम का पराक्रम। जी हां, हम बात कर रहे हैं आईपीएल 2022 के 54th मुकाबले की, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच में खेला जाने वाला है। तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस मुकाबले की बात। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि Royal 11 पर सुपर संडे के दोनों ही मुकाबलों में आपको बीस हजार रुपए का गिव अवे दिया जा रहा है। और हाँ, Royal 11 पर ग्यारह तारीख को एक लीडर बोर्ड आ रहा है, जिसमें आप वर्ल्ड टूर का पैकेज जीत सकते हो। और अगर आप वर्ल्ड टूर नहीं करना चाहते हो तो उसके बदले आपको दस लाख रुपए दिए जाएंगे। साथ ही साथ हर मंडे को यहाँ पर गिव अवे भी दिया जाता है, जिसमें आपको आईफोन 13 प्रो मैक्स जीतने का मौका मिलता है। और हाँ, सबसे बड़ी बात, यहाँ पर आपको आपके हर एक डिपॉजिट पर एक्स्ट्रा बोनस नहीं बल्कि पाँच परसेंट का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिलता है। जैसे कि आपने एक लाख रुपए डिपॉजिट किया तो पांच हजार आपको इंटरेस्ट के रूप में मिलेंगे। साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना, क्योंकि उसके दो हजार रुपए बोनस के रूप में आपको तुरंत मिल जाएंगे। तो आप जैसे रॉयल्स प्लेयर्स के लिए Royal 11 पर फैंटेसी क्रिकेट खेलने में बड़ा ही मजा आने वाला है। Royal 11 का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो डाउनलोड कर लेना। सबसे पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो ये जो मुकाबला है मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाने वाला है, जहां पर अब तक इस आईपीएल के बारह मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें से पांच मैच डिफेंड हुए हैं, वहीं सात मैच चेस हुए हैं। इन बारह मुकाबलों में कुल एक सौ चौबीस विकेट गिर चुके हैं, जिसमें से अट्ठासी विकेट तेज गेंदबाजों को, वहीं छत्तीस विकेट स्पिनरों को मिले हैं। दोस्तों, इस ग्राउंड पर खेले गए पिछले दो मुकाबलों में हमें एक सौ पचास से एक सौ साठ के आसपास का टोटल देखने को मिला है और ऊपर से इस ग्राउंड पर लगातार ये दूसरा मुकाबला खेला जा रहा है। ऐसे में एक बार फिर से इस विकेट पर गेंदबाजों का दबदबा रह सकता है और एक लो स्कोरिंग मैच हमें देखने को मिल सकता है। आइए अब बात करते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल Playing 11 की और इनके फॉर्म की। सबसे पहले बात करते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की। तो एसआरएच की टीम अब तक इस आईपीएल में दस मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें से इन्हें पांच में जीत और पांच में हार मिली है। और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम बैक टू बैक तीन मुकाबले हार करा रही है। शुरुआत करते हैं इनकी कमजोरियों से। तो अपने मजबूत गेंदबाजी क्रम के लिए जानी जाने वाली सनराइजर्स हैदराबाद की टीम पिछले तीन मैचों से लगातार एक्सपोज हो रही है और इनके गेंदबाज बुरी तरीके से मार खा रहे हैं। और पिछले तीन मुकाबलों में बैक टू बैक तीन बार इनके गेंदबाजों के खिलाफ दो सौ के आसपास का स्कोर बन चुका है। इस आईपीएल के सबसे तेज गेंदबाज उमरान मलिक ने दो मैच पहले लगातार तीन मैचों में अच्छी गेंदबाजी की थी, लेकिन उसके बाद से पिछले दो मैचों से जितनी रफ्तार से उनकी गेंदें आती है उतनी ही रफ्तार से उनकी गेंदें बाउंड्री के बाहर भी चली जाती है। और जिस तरीके से उमरान मलिक को पिछले दो मैचों में मार पड़ी है, उनका सारा घमंड ही टूट गया है। साथ ही साथ भुवनेश्वर कुमार भी कुछ खास गेंदबाजी नहीं कर पा रहे हैं। वहीं एक्सपेरिमेंट के तौर पर श्रेयस गोपाल और कार्तिक त्यागी और सीन एबॉट जैसे गेंदबाजों को कप्तान केन ने आखिरी मुकाबले में मौका दिया था, लेकिन फिर भी बात नहीं बनी थी। साथ ही साथ सनराइजर्स हैदराबाद की दूसरी सबसे बड़ी कमजोर कड़ी यह है कि इनके पास ज्यादा गहरी बल्लेबाजी नहीं है और इनके पांच विकेट अगर जल्दी गिर जाते हैं तो फिर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम गेम से बाहर हो सकती है। बात कीजिए अगर सनराइजर्स हैदराबाद की स्ट्रेंथ की तो सनराइजर्स हैदराबाद के बल्लेबाज बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। हालांकि आखिरी मुकाबले में केन विलियमसन और अभिषेक शर्मा ने डबल डिजिट भी क्रॉस नहीं किया था, लेकिन इस आईपीएल में ये दोनों ही खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिखाई दिए हैं। साथ ही साथ राहुल त्रिपाठी भी अच्छे फॉर्म में हैं और इस आईपीएल में ढाई सौ रन बना चुके हैं, लेकिन इनके साथ दिक्कत यह है कि वो अपने एक अच्छे स्टार्ट को बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही साथ मकरम ने भी इस आईपीएल में खूब पराक्रम दिखाया है और 305 रन अब तक बना चुके हैं। साथ ही साथ पिछले दो मैचों से निकोलस पूरन भी 60 प्लस का स्कोर बना रहे हैं। वहीं शशांक सिंह नाम का इनके पास एक्स फैक्टर फिनिशर भी है। साथ ही साथ सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाजों के पास वापसी करने का एक सुनहरा मौका है, क्योंकि ये मुकाबला एक ऐसी टीम के खिलाफ है जिसे ये लोग सिर्फ अड़सठ रनों पर ही ऑल आउट कर चुके हैं। बात की जाए अगर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तो आरसीबी की टीम अब तक इस आईपीएल में 11 मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें से इन्हें 6 में जीत और 5 में हार मिली है और बैक टू बैक 3 मुकाबले हारने के बाद आखिरी मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग को हराकर आरसीबी ने अपना मोमेंटम प्राप्त किया था। और अब बारी है सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ इनके आखिरी बैटल में मिली एक शर्मनाक हार का बदला लेने का। जी हां, आपको याद दिला दे कि सनराइजर्स हैदराबाद ने आरसीबी को चारों खाने चित करते हुए सिर्फ अड़सठ रनों पर ही इन्हें ऑल आउट कर दिया था। तो ऐसे में आरसीबी की टीम पूरी तरीके से कमर कस के आएगी। बात की जाए अगर आरसीबी के स्ट्रेंथ की तो गेंदबाजी इनकी सबसे बड़ी ताकत नजर आ रही है और आखिरी मुकाबले में तीन विकेट लेकर आरसीबी के तुरुक के इक्के हर्षल पटेल ने फॉर्म में वापसी किया था। साथ ही साथ हैजलवुड भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं और उनकी गेंदों का सामना करना विरोधी बल्लेबाजों के लिए बम के गोले का सामना करने के बराबर प्रतीत हो रहा है। साथ ही साथ चेन्नई के खिलाफ मैक्सवेल ने भी दो विकेट लेकर पूरा गेम चेंज कर दिया था। वहीं इस आईपीएल में आरसीबी की तरफ से सर्वाधिक पंद्रह विकेट ले चुके हंसरंगा नाम का एक्स फैक्टर तो इनके पास है ही। वहीं इस टीम की दूसरी सबसे बड़ी ताकत यह है कि इनकी बल्लेबाजी बहुत ही ज्यादा डीप है, जिसमें आठवें नंबर तक बल्लेबाज है और ऐसे में बीस बीस तीस तीस रन बनाकर भी इनके बल्लेबाज अपनी टीम को एक सौ अस्सी के टोटल तक पहुंचा सकते हैं, जैसा कि आखिरी मुकाबले में भी हमें देखने को मिला था। virat kohli धीरे धीरे फॉर्म में वापस आ रहे हैं और पिछले दो मैचों में अट्ठासी रन बना चुके हैं। साथ ही साथ फैफ ने भी अड़तीस रन बनाकर चेन्नई के खिलाफ अपना फॉर्म दिखाया था। साथ ही साथ दिनेश कार्तिक लगातार अपनी टीम के लिए अच्छा फिनिश कर रहे हैं और आखिरी मुकाबले में चेन्नई के खिलाफ जिस तरीके से उन्होंने फिनिश किया था उसी की वजह से उनकी टीम वो मुकाबला भी जीती थी। बात की जाए अगर आरसीबी के वीक पॉइंट्स की तो आरसीबी के बल्लेबाज पिछले कुछ मैचों से फॉर्म में तो नजर आ रहे हैं लेकिन बड़ी पारियां नहीं खेल पा रहे हैं। साथ ही साथ virat kohli रन तो बना रहे हैं लेकिन बहुत ही ज्यादा धीमी बल्लेबाजी कर रहे हैं, जिसकी वजह से बाकी के बल्लेबाजों पर प्रेशर आ जा रहा है। आइए अब बात करते हैं हेड टू हेड बैटल्स की। तो अब तक इन दोनों टीमों के बीच कुल 20 हेड टू हेड मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें से 12 सनराइजर्स हैदराबाद की टीम जीती है और 8 मुकाबले रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम जीती है। इन दोनों टीमों के बीच खेले गए आखिरी 5 मुकाबलों में 4 सनराइजर्स जीती है और एक मुकाबला आरसीबी की टीम जीती है।
आइए अब बात करते हैं की फैक्टर्स की। तो केन विलियमसन आरसीबी के खिलाफ 10 पारियों में तीन सौ सड़सठ रन बना चुके हैं, वहीं राहुल त्रिपाठी 10 पारियों में दो सौ इक्यावन रन बना चुके हैं और इन दोनों ही खिलाड़ियों का औसत आरसीबी के खिलाफ बहुत ही जबरदस्त है। वहीं उमरान मलिक दो पारियों में दो और भुवनेश्वर कुमार पंद्रह पारियों में सत्रह विकेट आरसीबी के खिलाफ ले चुके हैं। साथ ही साथ अभिषेक शर्मा का रिकॉर्ड आरसीबी के खिलाफ बहुत ही खराब है और अभिषेक शर्मा चार पारियों में सिर्फ पचहत्तर रन ही बना पाए हैं। आरसीबी की तरफ से एसआरएच के खिलाफ virat kohli उन्नीस पारियों में पांच सौ उनहत्तर रन बना चुके हैं, वहीं faf duplessis चौदह पारियों में तीन सौ चालीस रन बना चुके हैं। दिनेश कार्तिक इक्कीस पारियों में दो सौ निन्यानवे, वहीं हर्षल पटेल नौ पारियों में सात और मोहम्मद सिराज आठ पारियों में आठ विकेट एसआरएच के खिलाफ ले चुके हैं। आइए अब बात करते हैं आज की हमारे Fantasy Team की। तो Fantasy Team सेलेक्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Royal 11 का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, इस ऐप को डाउनलोड जरूर करना और रेफर करोगे तो दो हज़ार का बोनस भी मिलेगा। तो निकोलस पूरन को एज ए विकेट कीपर अपनी टीम में लिया है, virat kohli, फैफ, केन और त्रिपाठी, साथ ही साथ अभिषेक शर्मा, पांच टैलेंटेड बैट्समैन हमारी टीम में है। दो ऑलराउंडर्स हैं हमारी टीम में, मकरम और ग्लैन मैक्सवेल, तीन गेंदबाज हैं, तीनों ही आरसीबी की तरफ से हैं, हसरंगा, पटेल और जॉस हैजलवुड। कैप्टन फैफ को हमने बनाया है, वाइस कैप्टन यहाँ पर ग्लैन मैक्सवेल को हमने बनाया है। बाकी final updated team, final updated captain and vice captain हमेशा की तरह Telegram पर दिया जाएगा, तो Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं पांच के पंच की, यानी कि हमारे पांच प्रेडिक्शन की। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को याद दिला दूं कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर दो। साथ ही साथ मैच के दौरान मैच पर चर्चा करने के लिए आप हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि फाइनल टीम भी वहीं पर दी जाएगी। तो हमारा पहला प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में faf duplessis सत्तर से ज्यादा रन बनाएंगे। वहीं हमारा दूसरा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में केन विलियमसन virat kohli से ज्यादा रन बनाएंगे। वहीं हमारा तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में जॉस हेजलवुड दो या दो से ज्यादा विकेट लेंगे। वहीं हमारा चौथा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में मैक्सवेल सबसे ज्यादा छक्के लगाएंगे। वहीं हमारा पांचवा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में सनराइजर्स को मिल सकती है लगातार चौथी हार। जी हां, according to me Royal Challengers Bangalore may be the winner of this match. दोस्तों फाइनल और अपडेटेड टीम के साथ साथ फाइनली ये मुकाबला कौन सी टीम जीत सकती है, ये टॉस के बाद मैं अपने Telegram चैनल पर बताऊंगा। तो Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। हमारे साथ मिलकर क्रिकेट के मजे लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद।